एक तरफा प्यार का अंजाम बुरा होता है, इश्क मिलता नहीं और दर्द बेपनाह होता है। दोस्तों, जब आप किसी को एक तरफा प्यार करते हैं तो वो एक तरफा प्यार शुरू शुरू में तो बहुत मज़ा देता है, लेकिन जैसे जैसे आप उस इंसान के लिए सीरियस होते जाते हैं, आपका जो प्यार है वो गहरा होता जाता है, वैसे वैसे वो एक तरफा प्यार का मज़ा सज़ा बनने लगता है और आप बहुत सारे सवालों से घिर जाते हैं, जैसे कि उस प्यार का इजहार करना है या नहीं करना है, करना है तो कब करना है, कहीं वो इंसान जानने के बाद आपका दिल का हाल आपको छोड़ तो नहीं देगा। ये सब चीज़ें आपके दिमाग में घूमती रहती हैं। सो, अगर आप भी इसी तरीके के एक तरफा प्यार में हैं और घिरे हुए हैं इन सवालों से, तो ये वीडियो है आपके लिए। शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, एक तरफा प्यार में क्या करना चाहिए, आपका क्या डिसीजन होना चाहिए, आपको आगे कैसे बढ़ना चाहिए, ये डिपेंड करता है उस इंसान के ऊपर जिसको आप प्यार करते हैं कि वो आखिर है कौन आपका रिश्ते में। सो, क्या क्या सिचुएशन हो सकती है उसके हिसाब से मैं आपको आपका आंसर देती हूँ। पहला, अगर आप एक ऐसे इंसान से प्यार करते हैं जिससे अभी तक आपने बात नहीं की है। कभी कभी क्या होता है, हम किसी को दूर से देखते हैं, उसकी अच्छी चीज़ें देखते हैं, अच्छी हरकतें देखते हैं और हम उसके साथ प्यार में पड़ जाते हैं और वो प्यार फिर वक्त के साथ में जैसे जैसे हम उसकी खूबियां देखते हैं हमारा प्यार बढ़ता जाता है, गहरा होता जाता है। अगर आपके साथ में भी ऐसा कुछ हो रहा है लेकिन आपने अभी तक उससे बात नहीं की, तो ऐसे में आप उससे प्यार का इजहार कभी ना करें, कतई ना करें। क्योंकि दोस्तों देखिए, आप उसके बारे में सुनते हैं, उस पर ध्यान देते हैं, उसकी एक्टिविटीज को देखते हैं, इसलिए आप उसको प्यार करते हैं, लेकिन उसका क्या, वो तो इंसान आपको नहीं जानता, आपके बारे में ऐसा नहीं सोचता। तो ऐसे में आप जब अचानक से किसी के सामने जाकर उसको प्यार का इजहार करेंगे तो एक कोई भी इंसान हो, चाहे लड़का हो या लड़की हो, वो ना ही करेगा। क्योंकि जिसके साथ में आपने टाइम स्पेंड नहीं किया, जिसको आप जानते नहीं हैं, सिर्फ देखते हैं, वो कैसे हाँ बोल सकता है। वो हो सकता है आपके बारे में भी नेगेटिव सोचे, वो ये सोचे यार कैसा लड़का है या फिर कैसी लड़की है, इसको देखकर कोई भी पसंद आ जाता है, तो वो ये भी सोच सकता है। सो कभी भी कैसे भी इस तरीके से प्यार का इजहार ना करें। आपको क्या करना है, आपको कोशिश करनी है उस इंसान से जान पहचान बढ़ाने की और उसके बाद दोस्ती बढ़ाने की, ताकि आप भी उसको अच्छे से जान ले, पहचान ले और उसको भी मौका दें कि वो आपके बारे में जाने। अगर आप उसको प्यार करते हैं तो आपकी अच्छाइयों से उसको भी प्यार होने दें, थोड़ा सा वक्त गुजारें और उसके बाद जब आपको लगे कि हाँ वो दोस्ती है, वो अपनापन है आप दोनों के बीच में, तब उस प्यार का इजहार करें।
दूसरा, हो सकता है दोस्तों कि आप एक ऐसे इंसान को प्यार करने लगे हो जो ऑलरेडी किसी और को पसंद करता हो या फिर करती हो। ऐसे में क्या करना चाहिए? दोस्तों देखिए, जैसे कि आपको पता है वो इंसान किसी और को चाहता है तो यहाँ पर 90 परसेंट चांसेस हैं कि आप उससे इजहार करेंगे तो वो इंसान मना ही करेगा। तो बिना बात you know insult करवाने का या बेवकूफ़ी दिखाने का कोई मतलब नहीं बनता, क्योंकि वो भी क्या सोचेगा कि इसको तो पता था मैं किसी और को प्यार करता हूँ तो क्यों बोल रही है या फिर क्यों बोल रहा है, वो आपके लिए नेगेटिव हो जाएगा। उसको ऐसा लगेगा कि आप उसके रिश्ते में you know दूरियाँ पैदा करना चाहते हैं। सो, वो इंसान आपके लिए बहुत नेगेटिव हो जाएगा, गलत सोचने लगेगा। तो ऐसे में आपको नहीं बोलना चाहिए। इसके साथ में दूसरी पॉसिबिलिटी ये भी है कि वो इंसान आपको हाँ बोल दे और उस इंसान को जिसके साथ में वो रिश्ते में है छोड़ दे। ऐसे में भी आपका ही घाटा है, क्योंकि जो इंसान आपके आई लव यू कहने पर अपने एक relationship को छोड़ सकता है, तो क्या आप उस पर भरोसा कर पाएंगे कि वो आपको कभी नहीं छोड़ेगा किसी तीसरे के लिए? ऑब्वियसली उसकी ज़िंदगी में कभी और कोई इंसान आया जो आपसे बेटर हुआ और उसने इसको प्रपोज कर दिया तो वो आपको भी छोड़ देगा। ऐसे इंसान के साथ में आप ना तो उस पर भरोसा कर पाएंगे ना आप उसकी इज्जत कर पाएंगे। तो उस इंसान के सामने अपने प्यार का इजहार ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा है। हो सके तो उस इंसान से दूर चले जाइए, दूरियां बना लीजिए, ताकि जो डेली आपके दिल में बहुत कुछ होता है उसको देखकर वो ना हो, आप रात को चैन से सो पाएँ, उसको भूल पाएँ, उसको भूलने की कोशिश कीजिए और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने की कोशिश कीजिए। थर्ड पॉसिबिलिटी ये भी है कि आप जिसको प्यार करते हैं वो इंसान आपका बहुत अच्छा दोस्त हो, इनफैक्ट सबसे अच्छा दोस्त हो या फिर सबसे अच्छी फ्रेंड हो, तब क्या करना चाहिए? ऐसे में दिमाग में एक चीज़ ये भी चलती है कि कहीं आप प्यार के इजहार के चक्कर में अपनी दोस्ती तो नहीं खो बैठेंगे, और ये सच में डर जायज़ है अपनी जगह पर। लेकिन ऐसे में दोस्तों अपने प्यार का इजहार ज़रूर कर लें, अपने प्यार को ज़रूर उसके सामने बयां करें। इसके मैं रीजंस बताती हूँ आपको। सबसे पहला रीज़न कि हो सकता है जैसे दबा हुआ प्यार आपके दिल में है वैसे ही दबा हुआ प्यार उसके दिल में भी हो, और वो भी यही वेट में हो कि बस कोई मौका मिले आपसे प्यार का इजहार करे। तो वेट क्यों करना है, आप कर दो ना, सामने से भी हाँ हो ही जाएगी। अभी क्या है, वो आपका दोस्त है और सिर्फ आपके साथ में है, इसलिए आपको ज़्यादा फर्क नहीं पड़ रहा और आप सोच रही हैं कि यार इजहार कर दूंगी या फिर कर दूंगा, लेकिन you never know उसके ज़िंदगी में कब कोई और आ जाएगा, और जिस दिन उसकी ज़िंदगी में कोई और आ गया तो आप ये सदमा नहीं झेल पाएंगे, आप झेल नहीं पाएंगे कि वो किसी और के साथ में है, क्योंकि तब उसकी प्रायोरिटी वो इंसान होगा।
सो फिर आप पूरी ज़िंदगी पछताते ही रहेंगे कि काश मैंने उससे प्रपोज कर दिया होता, कह दिया होता अपने प्यार के बारे में, तो वो इंसान आपके साथ में होता और फिर आपके हाथ में कुछ भी नहीं बचेगा। तो वो वो दिन ना आने दें, आप अपने प्यार का इजहार कर दें। You know जहाँ पर ऐसे रिश्तों में प्यार का इजहार नहीं होता, वहाँ पर बाद में सिर्फ रिग्रेट रह जाता है, सिर्फ अफसोस और दुख रह जाता है। अब पूरी ज़िंदगी इस अफसोस के साथ में जीते हैं कि काश काश मैंने उसको बता दिया होता कि मैं उसको कितना प्यार करता था या फिर कितना प्यार करती थी। तो अगर वहाँ से मना भी हो जाएगा, मान लिया कि उसने मना कर दिया आपको प्यार के लिए, आपके साथ रहने के लिए, और दोस्ती भी ख़त्म कर दी, तो भी आपके पास फिर एटलीस्ट आपको पता तो होगा कि वो इंसान आपको नहीं प्यार करता और आपको मूव ऑन करना है। एटलीस्ट डायरेक्शन तो होगी आप पे कि अब आपको यहाँ पर नहीं यहाँ पर जाना है। अभी क्या है, अभी आप बेचैन हैं, आप पूरा दिन ना तो सो पाते हैं ना तो जाग पाते हैं, आप पूरा दिन बेचैन रहते हैं कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं। तो बेचैनी आपकी ख़त्म हो जाएगी उसकी ना के बाद। आपको दुख चाहे कितना भी हो, लेकिन बेचैनी से आप निकल जाएंगे, आप असमंजस से निकल जाएंगे, उस दुविधा से निकल जाएंगे। तो जब तक आप उस दुविधा में हैं तब तक आपका जीना हराम है। उस दुविधा से निकलिए, उसको प्यार का इजहार करिए और देखिए वो क्या बोलता है, वो क्या बोलती है। हाँ बोलती है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बोलती है थोड़ा इंतज़ार कीजिए, और वो बिल्कुल ही मना कर देता है तो ज़िंदगी में दुख बनाइए। एक दिन, एक हफ्ता, एक महीना, दुख की एक बहुत अच्छी बात होती है दोस्तों कि वो वक्त के साथ में कम हो ही जाता है, वक्त के साथ में आप मूव ऑन हो ही जाएंगे। लेकिन अगर आपने प्यार का इजहार नहीं किया तो आप पूरी ज़िंदगी बस एक ही चीज़ कहेंगे, एक उम्र बीतने लगी है तुझे चाहते चाहते, तू आज भी बेखबर है कल की तरह। होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो शेयर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। मेरा नाम है उषा कुशवाहा, आप देख रहे थे diltalks.